जी नमस्कार दोस्तों, ज्ञानालय में आपका स्वागत है। और हम लोग तैयारी कर रहे हैं EMRS examination की, और इसी के कड़ी में हम लोग जो KVS के फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये ऐसे क्वेश्चन है जो KVS में बार-बार पूछे गए हैं और इसी तरह के क्वेश्चंस जो हैं हमें उम्मीद है कि ये EMRS में भी कंप्यूटर के पोर्शन में पूछे जाएंगे। ये पांचवा पार्ट है, तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है, घबराइए नहीं, इंग्लिश में लिखा हुआ है, समय बहुत कम है इसलिए इंग्लिश को ही मैं हिंदी में बोल दे रहा हूँ, आप समझ जाओगे, हिंदी वाले भी समझ जाओगे और इंग्लिश वाले भी समझ जाओगे। क्वेश्चन नंबर 41 ये कह रहा है कि to indent the first paragraph of your report you should use this key. ये पूछ रहा है कि आप जब कब जो भी डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो पहला, अगर आपको पहला पैराग्राफ को इंडेंट करना है, इंडेंट करना है तो आपको कौन सा शॉर्ट की यूज करेंगे। इंडेंट का मतलब ये होता है जो थोड़ा सा गैप आ जाता है ना पैराग्राफ शुरू करने से पहले, उसको कहते हैं टेक्स्ट इंडेंट। अगर आपको इस तरह से टेक्स्ट कराना, थोड़ा सा गैप दे के कराना है तो आप इसके लिए स्पेस बार बार दबाओगे, स्पेस बार में एक बार में एक ही घूमता है, एक एक जो है स्पेस करेगा। रिटर्न की से वापस आ जाओगे, टैब की एंड स्विफ्ट की, तो राइट आंसर हो गया टैब की। जब भी आपको ये इस तरह से इंटेंट बनाना हो, थोड़ा सा स्पेस करके आपको अपना पैराग्राफ शुरू करना हो तो आप टैब की दबाइए, आपका जो है पहला पेज जो है तुरंत इंटेंट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू सबसे आसान क्वेश्चन पूछा गया है कि डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है, या फिर आप इसको डब्ल्यू थ्री भी कहते हैं, और इसका पूरा फुल फॉर्म होता है world wide, world wide web, world wide web, ठीक है, आप लोग इसको जानते हैं। तो जहां भी आपको मिल जाए world wide wonder, world wide wizard, world wide web, world wide world web, तो राइट आंसर आपका ये हो जाएगा। ये बहुत कंफ्यूजिंग है, इसलिए पहले ही आप लोग इसको याद करके लिख लो, वर्ल्ड वाइड वेब। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा world wide web. World wide web क्या होते हैं? इंटरनेट पे जितने भी वेबसाइट होती हैं, इंटरनेट में जितने भी वेब पेज हैं उसके लिए जो है ये यूज किया जाता है। आप इसको वेब भी कह सकते हैं। इंटरनेट अलग चीज़ है, इंटरनेट जो होता है ग्लोबल कनेक्शन है कंप्यूटर का, डिवाइसेस का, जो आपस में एक दूसरे से कनेक्ट है, उसका नाम है इंटर, इंटरनेट। और ये डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब है जितने वेब पेज हैं, जितनी वेबसाइट है वो, वो उससे रिलेटेड है डब्ल्यू डब्ल्यू। तो चलिए ठीक है, हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। When you want to move some text from one page to a different page the best method, method is. ये पूछ रहा है कि अगर आपको एक पेज से दूसरे पेज में कोई टेक्स्ट, आपको मान लीजिए यहाँ पे आपने कुछ लिखा था, इस टेक्स्ट को आपको उठा के दूसरे पेज पे ले जाना है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो सबसे आसान और सबसे सही तरीका वो क्या हो सकता है? ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, कट एंड पेस्ट करेंगे, डिलीट एंड रीटाइप करेंगे, फाइंड एंड रिप्लेस करेंगे। फाइंड एंड रिप्लेस तो खोजने के काम आता है, तो हटाइए इसको। किसी चीज़ को सर्च करना हो, फाइंड करना हो, तब हम इसको फाइंड करते हैं और फिर जाके उसको रिप्लेस कर देते हैं, तो ये हटा दीजिए। हमें इस टेक्स्ट को उठा के दूसरे पेज पे लाना है, तो क्या करोगे, डिलीट करोगे, यहाँ से डिलीट करोगे, फिर यहाँ पे रीटाइप करोगे, बहुत टाइम लगेगा भाई, कर तो लोगे, टाइम बहुत लगेगा।
कट एंड पेस्ट, इससे पहले ये लिख लीजिए drag and drop. Drag and drop में भी आपको जो है अलग-अलग विंडो, मान लीजिए पेज बहुत दूर है, यहाँ पे नहीं यहाँ पे है, तो उठा के उसको जो है माउस से उठा के ला के यहाँ पे छोड़ने में थोड़ा सा आपको ज़्यादा समय लगेगा। सबसे आसान तरीका है कि आप उसको तुरंत कट करिए, यहाँ से इसको कट करिए और इस वाले पेज पे, जिस पेज पे आपको जो है आ, लाना है उस पे आप पेस्ट कर दीजिए। कट के लिए आप जो है कंट्रोल एक्स दबा दीजिए और पेस्ट के लिए कंट्रोल बी दबा दीजिए, आपका काम फट दे हो जाएगा। यहाँ का ये टेक्स्ट, यहाँ का इमेज आप दूसरे पेज पे कहीं पे भी आप उसको तुरंत पेस्ट कर सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दिया है, processing is used when a large mail order company accumulates orders and processes them together in one large set. ये कह रहा है कि जब किसी कंपनी को बहुत सारे मेल ऑर्डर एक साथ मिल जाते हैं तो उन सबको एक साथ प्रोसेस करने का एक पूरा बैच बनाने के प्रक्रिया को क्या नाम, मैंने बता ही दिया, बैच कहते हैं। ठीक है, क्या होता है कि मान लीजिए बहुत सारे, कोई कंपनी है उसको बहुत सारे मेल पे ऑर्डर मिल गए, मान लीजिए ईमेल पे मिल गए, व्हाट्सएप पे मिल गए, ढेर सारे मिल गए, लेकिन अब उसको प्रोसेसिंग करने में एक एक प्रोसेस करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो कंपनी वाले क्या करते हैं, जो एक तरह के डेटा होते हैं उनको एक एक बैच बना देते हैं, ढेर सारे ग्रुप ऑफ द ऑर्डर्स को एक एक जो है बैच बना देंगे। तो इसी को पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बैच। <coughs> बाकी आप देख लीजिए ऑनलाइन, ऑनलाइन का इसका कोई मतलब होता है प्रोसेसिंग करने के लिए कोई भाई ईमेल जो आपको मिला उसके प्रोसेसिंग के लिए आप ऑनलाइन का क्या यूज करोगे, ऑनलाइन कोई मतलब नहीं है। रियल टाइम का मतलब होता है सही समय पे, इसका भी कोई यहाँ पे कोई चीज़ नहीं बच रहा है। एक चीज़ बच रहा था ये मैच, बैच या ग्रुप, ग्रुप नहीं है, इसको बैच कहा जाता है, इसको बैच प्रोसेस किया जाता है। जब बहुत ज़्यादा संख्या में मेल ऑर्डर मिल जाए या ईमेल से मिल जाए या इससे मिल जाए, टेलीफोन से मिल जाए, व्हाट्सअप से मिल जाए, तो उनको जो रिलेटेड होते हैं सबको एक साथ एक बड़ा सा सेट बना दिया जाता है, बड़ा सा ग्रुप बना दिया जाता है, जिनको बैच कहा जाता है। फिर आ जाइए अगले पे, ये program that works like a calculator for keeping track of money and making budget. ये कह रहा है कि कैलकुलेटर की तरह काम करने वाला एक ऐसा प्रोग्राम जिससे हम अपने मनी को ट्रैक कर सकते हैं और बजट बना सकते हैं। तो इसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज होगा? ये कैलकुलेटर नहीं भाई, ये तो कह रहा ना works like a calculator, calculator की तरह काम करता, तो इसको तो पहले हटा दीजिए भाई। कैलकुलेटर होता तो ये पूछता क्यों? ये कैलकुलेटर की तरह काम करने वाला दूसरा प्रोग्राम बताना है आपको। यहाँ पे कीबोर्ड दिया हुआ है, कीबोर्ड हटा दीजिए, ये तो टाइपिंग के लिए यूज आएगा, ये इनपुट डिवाइस है, इसको हटाइए, इसका यहाँ पे कोई मतलब नहीं। ये पूछ रहा है कि हमको बताइए, एक प्रोग्राम बताइए, सॉफ्टवेयर बताइए जिससे जो है हम क्या कर सकें, वो कैलकुलेटर की तरह काम करें, जिससे हम अपने मनी को ट्रैक कर सकते हैं, हम उसके लिए अपने मनी को, हमको जो कितना पैसा मिला, कितना खर्च करना है, उसका हम जो है पूरा हिसाब किताब रख सकें। तो इसके लिए क्या है, स्कॉलिस्टिक कोई मतलब नहीं है, जो आपका बच रहा वो है एक्सेल स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट में ही आप पूरा अपना एक्सेल सीट पे जो है पूरा बजट, कितना आपको पैसा मिला, कितना खर्च हुआ, पूरा सब कुछ इसी में बना सकते हो। कैलकुलेटर की तरह ये ऐसे काम करता है कि इसके जो है आप फार्मूला बनाते हो, फार्मूला बनता है, एक्सेल फार्मूले बनाए जाते हैं, उस फार्मूले से आप जोड़ घटाओ जितने भी आप जैसा भी फार्मूला बनाओगे वो अपने आप ऑटोमेटिक होता चला जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा स्प्रेडशीट, जो कैलकुलेटर की तरह काम कर सकता है, आप उसमें अपना मनी को ट्रैक कर सकते हो, अपने लिए बजट बना सकते हो। फिर अगले क्वेश्चन पे आइए।
What is the difference between C D ROM, C D ROM और सी डी आर डब्ल्यू, ये दोनों के बीच में डिफरेंस पूछा जा रहा है, डिफरेंस आपको बताना है। सी डी का मतलब आप सभी जानते हैं कंपैक्ट डिस्क होता है, रोम का मतलब होता है जैसे कंप्यूटर वाला रैम और रोम होता है वैसे ये भी है, रीड ओनली मेमोरी, रीड कर सकते हो, राइट नहीं कर सकते हो। एक बार जो चीज़ इस सीडी पे आ जाएगी, जो सीडी रोम टाइप की रोम, रोम वाली सीडी होगी, मान लीजिए आपके पास एक सीडी रोम है, तो इस पर अगर आपने एक बार जो है गदर टू मूवी डाल दी तो गदर टू ही रहेगा, आप उसको बार बार देखो, जितना मन कहे उतनी बार देखो, लेकिन आप इसको चेंज नहीं कर सकते, इसको हटा नहीं सकते। ये जब तक आपकी जो है या तो आपको दूसरी सीडी खरीदनी पड़ेगी। इस सीडी पे सीडी पे गदर टू ही रहेगा, क्योंकि ये कि एक बार आपने उस पर राइट कर दिया तो आप कितनी बार रीड करो, रीड करने में कोई वही नहीं, कितनी बार आपको देखना है देखो, लेकिन वो फिर से उस पर कोई और चीज़ राइट नहीं होगी। सी डी आर डब्ल्यू का मतलब होता है कंपैक्ट डिस्क, आर का मतलब होता है री राइटेबल। री राइटेबल मतलब होता है कि ये एक ऐसी सी डी है कि आप जो है मान लीजिए इस पर आपने जो है कोई मूवी डाल दी, जवान मूवी डाल दी, लेकिन आपको जवान अच्छी नहीं लगी, आप इसको चाहते हैं कि इसको हटा के हम इसकी जगह पे कोई दूसरी मूवी डाल दें, तो आप इस पे आर डब्ल्यू पे, पे कर सकते हो। इसको हटा दीजिए, जवान को डिलीट कर दीजिए, इरेज कर दीजिए और आप इस पे दूसरी मूवी डाल दीजिए। क्यों? क्योंकि ये ऐसी सीडी है जिस पे लिखा हुआ ना आ आर डब्ल्यू री राइटेबल। री राइटेबल का मतलब होता है कि इस सीडी पे जो पुराना वाला डेटा उसको इरेज करके आप इस पर दूसरी चीज़ जो है स्टोर कर सकते हो, उस पर दूसरी चीज़ राइट कर सकते हो। यही इतना डिफरेंस है, इस पर राइट नहीं कर सकते हो, इस पर राइट कर सकते हो, जहाँ पे मिल जाए वो सही कर लीजिए। दे आर सेम, नहीं सेम नहीं है, डिफरेंट है। ये कैड रोम कैन बी, देखिए यहाँ पे सी डी रोम का कैड कर दिया है, ये C D ROM can be written, नहीं C D ROM written and C D R W can not be, नहीं भाई सी डी रोम को कहाँ रीड कर पाओगे, ये तो सिर्फ रीड करोगे, राइट नहीं कर पाओगे, ठीक है, रिटर्न नहीं, तो आपका ये गलत हो गया, उल्टा कर दिए हैं। यहाँ पे देखिए C D R W can be written, हाँ C D R W rewritable है ना भाई, तो इसको आप फिर से रीड कर, राइट कर सकते हो, और सी डी रोम को can only be read. Right answer यही होगा कि इसको सिर्फ बार बार आप रीड कर सकते हो, यही इन दोनों के बीच में मेन डिफरेंस, मेजर डिफरेंस है। फिर आ जाइए, website address is unique name that identifies a specific on web. Website address जो यू आर एल होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, वो क्या होता है भाई? यूनिक एड्रेस होता है वेबसाइट का, उसे हमें क्या वेबसाइट एड्रेस से हम क्या लोकेट करते हैं? हम कोई वेबसाइट ही तो खोज पाते हैं भाई। हम्म, वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर तो जो होता है वेब को इंटरनेट पे जो भी वेबसाइट बनी हो उसको खोजने के काम आता है। पीडीए पता नहीं, वेबसाइट या लिंक, लिंक तो जो है तो कोई भी चीज़ हो सकती है, लिंक करना मतलब होता है जोड़ने के लिए। वेबसाइट, ये वेब वेबसाइट एड्रेस से हम क्या खोजते हैं? वेबसाइट ही तो खोजेंगे भाई। घर का एड्रेस होगा तो हमें क्या खोज के मिलेगा? घर ही तो मिलेगा। वेबसाइट एड्रेस में आपको क्या मिलेगा? वेबसाइट मिलेगा, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वेबसाइट। यहाँ पे वेबसाइट रख के आप देख लीजिए, ये इस a website address is unique name that identifies a specific website on the web. Right answer आपका यही हो गया। फिर आ जाइए, holding the mouse button down while moving an object और टेक्स्ट is known as. ये कह रहा है कि जो माउस होता है, कंप्यूटर का माउस होता है, इस पे जो है मान लीजिए ये एक इमेज है, इस इमेज पे क्लिक करिए और क्लिक करके दवाई बटन रख के यहाँ पे लाके इसको छोड़ दीजिए। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप। इसको घसीट के लाके यहाँ पे छोड़ दीजिए। माउस से करते हैं ना भाई, क्लिक करके उसी पे क्लिक रोके रहते हैं, क्लिक बटन दबाए रखते हैं और उठा के उसको लाके यहाँ पे छोड़ देते हैं। इसको कहते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप। मूविंग नहीं, ड्रैगिंग, ड्रॉपिंग या हाईलाइटिंग, इसको कहते हैं ड्रैगिंग। ठीक है, यहाँ से उठाओगे, ये कह रहा है ना कि holding the mouse button down while moving an object और टेक्स्ट is known and dragging. इसको उठा के यहाँ पे ड्रैगिंग, अब जब यहाँ पे लाके छोड़ दोगे तो तब इसको कहेंगे ड्रॉपिंग। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ड्रैग कर रहे हो, घसीट दे रहे हो उसको उठा के एक जगह से दूसरी जगह पे। फिर आ जाइए कि which is the best definition of a software package. Software package market में आते हैं, उसका डेफिनेशन यहाँ पे पूछा जा रहा है। सॉफ्टवेयर पैकेज कुछ नहीं होते हैं। सॉफ्टवेयर पैकेज में जो होता है, पैकेज का क्या मतलब होता है, उसमें ढेर सारा सामान होगा। पैकेज है, एक सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, सिंगल सॉफ्टवेयर, उसमें क्या पैकेज क्या है? पैकेज का मतलब होता है कि इसमें कई सारा प्रोग्राम होगा, मतलब उसमें रिलेटेड प्रोग्राम बहुत सारे होंगे। दो तीन प्रोग्राम एक साथ आपको फ्री में, मतलब फ्री में भी मिल जाता है और उसी पैकेज में आपको एक साथ मिल जाता है। तो जहाँ पे भी ये कई सारे जो है प्रोग्राम एक साथ मिल जा रहे हो तो उसी को हम कहते हैं कि ये सॉफ्टवेयर पैकेज है। अब ये जहाँ पे आपको इसमें मिल जाए चारों में से, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। An add on on your computer such as additional memory, नहीं ऐड ऑन नहीं है भाई, ये ऐड ऑन नहीं, ये तो सॉफ्टवेयर है ना भाई, ये सेट ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम। हाँ राइट आंसर देख लीजिए यही होगा, और कहीं पे सेट ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम दिख नहीं रहा, पढ़ लीजिए पहले आप। ये set of computer program used for a certain function such as word processing, right answer यही है, लेकिन हम और दोनों ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ये प्रोटेक्शन, ये protection you can buy from computer, भाई प्रोटेक्शन करने हमें वायरस कंप्यूटर एंटीवायरस खरीद लेंगे, ये प्रोटेक्शन थोड़ी ना, ये तो सॉफ्टवेयर पैकेज है। सॉफ्टवेयर पैकेज आपका एंटीवायरस भी हो सकता है, कोई और वर्ल्ड वाइड वेब का कोई भी चीज़ हो सकता है, कोई भी प्रोग्राम हो सकता है, कोई उस, कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है। ये box, manual, licence agreement that company commercial software, ये तो उसमें है, कोई भी सॉफ्टवेयर खरीदोगे भाई तो वो तो बॉक्स देगा ही देगा, मैनुअल तो देगा ही देगा, लाइसेंस एग्रीमेंट तो देगा ही देगा। ये जो सॉफ्टवेयर पैकेज होता है वो सेट ऑफ प्रोग्राम या कंप्यूटर प्रोग्राम को कहते हैं, जो सर्टेन फंक्शन के लिए, जैसे कि वर्ड प्रोसेसिंग या कोई भी चीज़ होगा उसके लिए हम लोग इसको खरीदते हैं। फिर लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का है, फिल इन द ब्लैंक दिया है, ये फिल इन द ब्लैंक है, ये is a collection of data that is stored electronically, यानी डिजिटल फॉर्म में स्टोर हो data as a series of record in a table. इसको हम क्या कहते हैं, सिंपल सा है, इसको डेटाबेस कहा जाता है, डेटाबेस कहते हैं। देख लीजिए यहाँ पे स्प्रेडशीट नहीं है, स्प्रेडशीट तो मतलब एक्सेल का काम हो गया भाई। डेटा स्टोर करना है, अगर हमें ढेर सारी हमारे पास रिकॉर्ड है, ढेर सारा फाइल है, तो हम इसका टेबल बना लेते हैं भाई, एक एक फाइल फोल्डर टेबल सब बना के इसमें स्टोर कर लेते हैं। इस प्रक्रिया को, इस पूरे सिस्टम को कहा जाता है डेटाबेस। प्रेजेंटेशन पीपीटी बनाने के काम आता, वो वेब पेज होता, वेबसाइट हो जाता है। हम स्टोर करेंगे डेटा को किसमें, डेटाबेस में स्टोर किया जाता है। तो यहीं पे आज का वीडियो समाप्त होता है। इसका पीडीएफ अगर आप लोगों को डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं।